नमस्कार साथियों, मेवाड़ा के यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से पुनः आभार एवं स्वागत है। देखिए, राजस्थान पुलिस और राजस्थान हाईकोर्ट के लिए तथा पटवार के लिए आज मैं आपके लिए राजस्थान की तथा भारत की सभ्यताओं का वर्णन कराऊंगा। अर्थात भारत की तथा राजस्थान की सभ्यताएं जितनी भी है, यानी कि सिविलाइजेशन है, उनके लिए मैं आपके लिए एक टॉपिक लेकर के आया हूँ। देखिए, इसमें महत्वपूर्ण सभ्यताओं का वर्णन अपन करेंगे, सभ्यताएं किसे कहते हैं और सभ्यताओं की खोज किसने की थी और सभ्यताओं में सबसे महत्वपूर्ण क्या-क्या चीज़ें हैं, उनके बारे में अपन संक्षिप्त में जानकारी प्राप्त करेंगे। अब देखिए, सबसे पहले सभ्यता, इसे इंग्लिश में सिविलाइजेशन कहते हैं। अब देखिए, सभ्यताओं को किस आधार पर बांटा जाता है तथा इसके कौन-कौन से जो स्रोत है और इनकी खोज किसने की थी तथा क्यों की थी, इनके बारे में अपन जानकारी संक्षिप्त में प्राप्त करेंगे। देखिए साथियों, अब अपन ने कुछ वीडियो जितने भी डाले हैं उन वीडियो को जिसने भी देखे हैं, जो भी फॉलोवर्स हैं, उनके बहुत बहुत आभारी हूं मैं। अब देखिए, ज़िंदगी की असली उड़ान बाकी है, ज़िंदगी की कई इम्तिहान बाकी है। अभी तो मुट्ठी भर ज़मीन नापी है, लेकिन अभी आगे आगे आसमान नापना भी हमारे लिए बाकी है। इसी के साथ देखिए, अपन आज पढ़ेंगे सिंधु सभ्यता। सिंधु सभ्यता। अब देखिए, सिंधु सभ्यता सबसे पहले बात आती है, सिंधु सभ्यता की खोज कब की गई, किसके द्वारा की गई और इनके मत किस किस के आधार पर पे हैं। और सबसे पहले सिंधु सभ्यता के क्षेत्रफल के बारे में अपन थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करेंगे। अब देखिए, सिंधु सभ्यता अर्थात सिंधु सभ्यता में संक्षिप्त में मैं आपको राजस्थान की ओर लेके चलूँगा और संक्षिप्त में थोड़ा सा भारत की ओर भी लेके चलूँगा, यानी कि सिंधु सभ्यता को मैं आपके विश्व लेवल तक लेके जाऊँगा। अब देखिए, सभ्यताओं में सिंधु सभ्यता बहुत ही महत्वपूर्ण है, इतिहास का टॉपिक है। देखिए, सबसे पहले है कि सिंधु सभ्यता कहाँ पर है, किस नदी के किनारे है और सिंधु सभ्यता किस प्रकार से विस्तृत है, यानी कि सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल क्या-क्या है। अब देखिए, सिंधु सभ्यता के सबसे पहले अपन बात करेंगे क्षेत्रफल की। जो भी साथी न्यू है वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जरूर मिलता रहे। अब देखिए, क्षेत्रफल की बात करें तो इसका क्षेत्रफल लमसम तेरह लाख वर्ग किलोमीटर है, तेरह लाख वर्ग किलोमीटर है। अब देखिए, वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है तेरह लाख वर्ग किलोमीटर। एक बार फिर से, अब इसका जो क्षेत्रफल है वो कहाँ पर है, तेरह लाख वर्ग किलोमीटर भी कम नहीं होते, ज़्यादा होते हैं। अब देखिए, इनके तेरह लाख वर्ग किलोमीटर कहाँ कहाँ है और किस प्रकार से विचरित है या इसे कहाँ कहाँ इसकी अंतिम सीमा लगती है। अब देखिए, सबसे पहली बात है कि जो सिंधु सभ्यता है इसका जो उत्तर में भाग है, यानी कि ये आपका रहेगा उत्तर, ये और ये रहेगा दक्षिण और ये रहेगा पश्चिम और ये रहेगा आपका पूर्व, यानी कि राइट हैंड साइड की तरफ पूर्व रहता है। अब इसमें देखिए, सबसे पहले यहाँ पे उत्तर में ये सभ्यता है जम्मू तक, तो उत्तर में जम्मू तक, तो दक्षिण में ये कहाँ तक रहेगी? दक्षिण में ये सभ्यता है नर्मदा घाटी नदी परियोजना तक, यानी कि नर्मदा नदी तक ही इस सभ्यता का वर्णन अपने को मिलता है। अपन बात किसकी कर रहे हैं? सिंधु सभ्यता की। अब देखिए इसके अलावा जो इसका पश्चिम में होगा, जो इसका पूर्व में होगा, वो किस प्रकार से है। तो देखिए इसमें होता कुछ नहीं है, फर्क थोड़ा सा है कि जहाँ पर आपको जम्मू ऑपोजिट, जम्मू का ऑपोजिट नर्मदा मिलेगा और एक तरफा यहाँ पे मेरठ है और दूसरी तरफा इटका, इसका जो मकरान मैंने जो पिछले वीडियो में भी बताया था, कहीं पर एक क्वेश्चन आया था। अब देखिए पश्चिम में ये मकरान तट तक है, मकरान समुद्र तट तक है। मकरान एक स्थान है या समुद्र तट तक इसका विस्तृत, या फिर इनका जो समुद्र तट तक इसका मिलता है, जो विस्तृत क्षेत्र बहुत ही बड़ा मिलता है। और पूर्व में ये मिलती है मेरठ तक, यानी कि मेरठ ये भारत में है, ये भी भारत में है, ये भी भारत में है। जो इसका आखिरी सीमा जो है, एकमात्र सीमा है जो ये कहाँ पर है, पाक में भी इसके कई स्थान मिलते हैं। यहाँ पे देखिए तेरह लाख वर्ग किलोमीटर में जम्मू से नर्मदा और मेरठ से मकरान समुद्र तट तक है। ठीक है साथियों, इसी के बाद अब इसके साथ साथ एक और क्षेत्रफल है जो अपन अगली सभ्यताएं जितनी भी हैं राजस्थान की सभ्यताएं मैं पढ़ाने की कोशिश करूंगा, आगे आगे देखते जाइए। इस प्रकार से सभ्यता और ये सभ्यता किस नदी के किनारे पर स्थित है। देखिए सभ्यता जितनी भी है, सभ्यताओं में सबसे पहले मानव सबसे प्राचीन जाति रही है। तो अब देखिए मानवों को सबसे पहले मूलभूत जिसकी आवश्यकता होती है, अब इनकी मूलभूत आवश्यकताएं क्या क्या होती है? मूलभूत आवश्यकता इसकी होती है पानी। अब पानी के सबसे प्राचीन समय में स्रोत थे तो वो एक समुद्र भी पानी का स्रोत था, लेकिन समुद्र का पानी खारा था, यानी कि पीने योग्य नहीं था। इसी कारण लोग इन समुद्रों के किनारे बहुत ही कम बचे थे। और देखिए रही बात नदी, यानी कि नदियों के जितने भी किनारे हैं, जितने भी तट हैं, उनके किनारे कहीं ना कहीं सभ्यताएं पनपी, अर्थात सभ्यताएं जितनी भी है वो नदियों के किनारे, कहीं ना कहीं नदियों के किनारे, जैसे मिस्र जो सबसे बड़ी सभ्यता है वो भी एक कहीं ना कहीं सभ्यता, जो मिस्र सभ्यता है वो भी एक नदी के किनारे पर स्थित है। इसके साथ देखिए अपन बात कर रहे हैं सिंधु सभ्यता की। अब सिंधु सभ्यता, इसका नाम सिंधु ही क्यों पड़ा और इसमें कौन कौन सी जातियां आई और कौन कौन सी जातियों के किस प्रकार के या किस आधार पर इनको बांटा जाता है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर एक अपन छोटा सा संक्षिप्त में बात करें तो अर्धचंद्राकार क्या है, भारत की बात करें या विश्व के मैप में बात करें तो अर्धचंद्राकार इसका एक हिमालय का जो भाग है, इस अर्धचंद्राकार हिमालय में एक छोटा सा स्थान पड़ता है या एक बड़ा सा स्थान है जो तिब्बत है। अब तिब्बत के बाद यहाँ पर कई प्रकार की ऐसी नदियाँ हैं, हिम नदियाँ हैं। अब उनमें से एक यहाँ पे एक मानसरोवर झील है, मानसरोवर झील है। अब देखिए मानसरोवर झील के आसपास से इस नदी का या सरस्वती नदी का जो सिंधु नदी का है, देखिए यहाँ से ये नदी निकलती है जिसका नाम है सिंधु नदी। देखिए साथियों सिंधु नदी। अब सिंधु नदी के किनारे पर या सिंधु नदी की सहायक, सिंधु की जितनी भी सहायक नदियां हैं उनके किनारों पर जो न, जो भी सभ्यताएं पनपी उनको अपन सिंधु सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाना जाता है। अब देखिए मानसरोवर झील आपने हिंदी में पढ़ा होगा, मानसरोवर शुभ्र झील हंसा के लिए कराए हंस उड़ता मुक्ता फूल मुक्ता चुगे अबूढ़ी अंत न जाए, ऐसा हिंदी साहित्य में इनके बारे में कवियों ने वर्णन किया, यानी कि मानसरोवर बहुत ही प्राचीनतम झील है। अब देखिए यहाँ इस मानसरोवर के पास से सिंधु नदी का उद्गम स्थान माना जाता है। देखिए यहाँ पे तीन चार जगहों के स्थान या तिब्बत में मानसरोवर, मानसरोवर के बाद सिंधु का ये उद्गम स्थान मानता है। और देखिए ये अरावली पर्वतमाला में नहीं आती है, सॉरी हिमालय पर्वतमाला से निकलती है। हिमालय से निकलने के बाद अब यहाँ ये भारत के जम्मू में बहती है और जम्मू में बहती हुई ये पाक में आती है और पाक में इसका अंतिम जो होगा अपन यहाँ पे ले लेते हैं, पाकिस्तान में ये एक समुद्र में गिर जाती है। अब देखिए पाकिस्तान में इससे पहले ये सिंधु नदी कहाँ कहाँ बहती है, यानी कि सरस्वती नदी या सिंधु नदी कहाँ कहाँ बहती है, तिब्बत के मैदान में होती हुई ये मानसरोवर के उत्तर में एक स्थान है जिसे हिमनद में से निकलती है। अब देखिए सरेखाबाद ऐसा कुछ नाम है, वहाँ से निकलते हुए ये नदी आती है। तो इससे पहले ये राजस्थान में भी बहती है, पंजाब में भी बहती है और हरियाणा में भी बहती हुई ये किस में प्रवेश कर जाती है। इस प्रकार से राजस्थान में थोड़ी सी बह करके हनुमानगढ़ में एक छोटा सा स्थान लेकर के ये कुरुक्षेत्र में बहती हुई, यानी कि इससे पहले एक कुरुक्षेत्र और आता है, कुरुक्षेत्र में भी बहते हुए ये कहाँ चली जाती है, कहीं ना कहीं पाकिस्तान में चली जाती है। इसके बाद देखिए इसका एक विशेष उल्लेख मिलता है, यानी कि ये इसे घग्गर नदी या घग्गर का मैदान भी कहा जाता है। घग्गर के मैदान में या घग्गर का मैदान ये बनाती हुई कहाँ चली जाती है, पाकिस्तान में चली जाती है। अब देखिए इसके अलावा यहाँ पर जितनी भी सभ्यताएं पनपी उन सभ्यताओं में से विशेष सभ्यता जो है वो है सिंधु घाटी सभ्यता। अब सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तृत अपन ने जान लिया, इस नदी के किनारे पर स्थित है और किस प्रकार से ये अपनी अपितु सभी छोड़ती है, सभी छोड़ के जाती है। तो देखिए सबसे पहले अपन बात करेंगे इसकी खोज की। अब देखिए इसकी खोज किसने की तथा कब की गई। इसकी खोज से पहले या इससे पहले भी या जॉन मार्शल ने इस सभ्यता का नाम दिया था सिंधु सभ्यता। सबसे पहले तो क्वेश्चन यही बनता है कि जॉन मार्शल ने इसका नाम दिया था सिंधु सभ्यता, यानी कि सिंधु सभ्यता का नाम सबसे पहले किसने दिया था। छोटे छोटे वर्णों के रूप में मैं यहाँ से आपके साथ में लिखता जाऊंगा। देखिए सिंधु सभ्यता का नाम सबसे पहले तो इसके नाम की बारी रहती है, तो नाम इसका किसने दिया था या नामांकन इसने किया था, नामांकन इसका किया था वो किया था जॉन मार्शल ने।
जॉन मार्शल ने इसका नाम रखा था सिंधु सभ्यता। सर्वप्रथम इसका नाम जॉन मार्शल के द्वारा ही रखा गया था और अनुमानित ये बारह लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर में फैली हुई सभ्यता है। दूसरी बात, जॉन मार्शल ने इसे नगरीय सभ्यता की संज्ञा दी गई, यानी कि ये एक सभ्यता कैसी है, नगरीय सभ्यता है, नगरीय सभ्यता की संज्ञा दी गई है। और इसके बाद देखिए यहाँ के कुछ स्थान भी है और कुछ स्थानों के साथ साथ एक विशेष स्वरूप के बाद में अपन इसमें एक हड़प्पा सभ्यता भी पढ़ेंगे। तो हड़प्पा सभ्यता कहाँ कहाँ से कहाँ तक है और इसका भी क्षेत्रफल अपन पढ़ेंगे। अब देखिए सबसे पहले सिंधु सभ्यता का वर्गीकरण या सिंधु सभ्यता का जो विस्तार है वो सबसे पहले एक हकरा और घग्गर नदी के सरस्वती नदी के मार्ग क्षेत्र में भी मिलता है, यानी कि सिंधु सभ्यता के जो स्थान है वो कहीं ना कहीं सर्वाधिक विस्तार कहाँ मिलता है, तो वो सर्वाधिक स्थान आपको मिलता है, एक तो मिलता है हकरा और एक मिलता है घग्गर, यानी कि इन दोनों के मार्गों में या इन दोनों नदियों के मार्गों में सर्वाधिक इसका विस्तार मिलता है, यानी कि इसका सर्वाधिक विस्तार कहाँ मिलता है, हकरा तथा घग्गर के नदियों के मैदानों में, यानी कि इन दोनों के मैदानों में स्थान मिलता है। अब देखिए सिंधु सभ्यता की खोज के बारे में, सिंधु सभ्यता की खोज या इसके काल का वर्णन किस प्रकार से किस किस व्यक्तियों के द्वारा किया गया। सबसे पहली बात है कि इस सभ्यता की खोज कब की गई और किसके द्वारा की गई। अब देखिए सिंधु सभ्यता की खोज, सिंधु सभ्यता की खोज के बारे में अपन देखें तो यहाँ पे दो व्यक्तियों के मान नाम आते हैं। एक तो अपन नामांकन की बात करें तो जॉन मार्शल का नाम सबसे पहले आता है। अब देखिए इसके बाद इनकी जो खोज का वर्णन किस प्रकार से है, तो इनकी खोज का वर्णन अपन यहाँ पे करेंगे कि किस आधार पे किस खोज व्यक्ति को या खोजकर्ता कौन कौन है और किस आधार पर इन्होंने इनकी खोज की थी। सबसे पहले देखिए उत्खननकर्ता कौन है, यानी कि इसके उत्खननकर्ता या फिर उत्खनन उत्खननकर्ता। अब देखिए उत्खननकर्ता में सबसे पहले नाम आता है राखलदास बनर्जी या दयाराम साहनी का। अब देखिए इसमें सबसे पहले नाम लिखेंगे अपन राय बहादुर, राय बहादुर दयाराम, राय बहादुर दयाराम साहनी ने कब की, तो इनकी खोज की थी 1921 के अंदर। एनसीईआरटी का आंकड़ा यही मानता है। इसके पहले इसका कोई अभिलेख या इसके कोई किसी प्रकार के अभिलेख नहीं मिलते। एक एकमात्र अभिलेख मिलता है, जो अभिलेख मिलता है जो हड़प्पा सभ्यता के बारे में वर्णन करवाता है, यानी कि हड़प्पा सभ्यता का उम्र का वर्णन, जो काल का वर्णन करवाता है, उस अभिलेख के बारे में भी मैं आपको संक्षिप्त में जानकारी देने की कोशिश करूंगा। अब देखिए सबसे पहले यहाँ से इस एनसीईआरटी के अनुसार एक 1921 के अंदर इसकी खोज की गई सयाराम दहानी के अनुसार, और भारत के पंजाब प्रांत में सबसे पहले इसकी जो खोज की गई थी वो पंजाब प्रांत। अब पंजाब प्रांत कौन सा, भारत के पंजाब प्रांत में की गई, यानी कि भारत का पंजाब नहीं था उस समय। भारत क्या था, 1921 की बात करें तो भारत कौन सा था, अविभाजित भारत था। मतलब अविभाजित भारत के अंदर पंजाब प्रांत के अंदर एक पंजाब के अंदर इनकी खोज की गई। और इसके बाद यहाँ पर एक जिला पड़ता है, पंजाब प्रांत का जिला पड़ता है जिसका नाम है मोटा मोंगरी। अब देखिए मोटा मोंगरी इस स्थान पर इसकी सबसे पहले यहाँ सर्वप्रथम खोज की गई। अब देखिए मोटा मोंगरी के अलावा कहाँ पर इसकी खोज किस प्रकार से की गई। अब देखिए एक स्थान और है जिसका नाम है हड़प्पा सभ्यता। इससे पहले मैं इसकी विशेषता भी वर्णन करवाऊंगा। हड़प्पा सभ्यताओं के साथ साथ ये भी एक सभ्यता है, बहुत महत्वपूर्ण सभ्यता है। अब देखिए इसके कालक्रम की बात करें तो एनसीईआरटी इसका कालक्रम मानती है, यानी कि एनसीईआरटी के आंकड़ों में सर्वाधिक जो इसका आंकड़ा है वो 2500 बीसी से लगाकर, बीसी हमेशा आपको पता ही है कि उल्टा चलता है, यानी कि 2500 बीसी से लगाकर 1800 बीसी तक इसका कालक्रम चलता है। यानी कि इसका जो कालक्रम माना गया है वो किसके अनुसार है, मैं यहाँ पे एनसीईआरटी का आंकड़ा बता रहा हूँ। अब देखिए साथियों, इसके अलावा जो इसके आंकड़े माने जा रहे हैं कि इसका कालक्रम किस प्रकार से है, उनका भी मैं आपको अलग से जिक्र कराऊंगा, यानी कि किस किस आधार पर या किस किस आधार पर कौन कौन से जो मुख्य रूप से जो मानते हैं। अब देखिए जॉन मार्शल की बात करें तो इन्होंने नाम दिया है तो इन्होंने कुछ आंकड़ा भी दिया होगा, तो जॉन मार्शल के अनुसार इसका आंकड़ा क्या माना गया, यानी कि जॉन मार्शल इसकी एज क्या मानते हैं। अब देखिए जॉन मार्शल की बात करें तो जॉन मार्शल इसको बत्तीस सौ पचास से या बत्तीस सौ के आसपास की मानते हैं। अब देखिए इसकी इसकी एक बड़ी सबसे खासियत है कि बीसी की जितनी भी खासियत है कि बीसी जहां भी मिलेगा आपको कहीं ना कहीं बीसी का एक आपको अलग से उल्लेख मिल जाएगा। अब देखिए बत्तीस सौ पचास से सत्ताईस सौ पचास के आसपास इसका कौन मानते हैं, जो मानते हैं जॉन मार्शल, यानी कि ये एक व्यक्ति है एनसीईआरटी के अलावा जॉन मार्शल का है। अब देखिए रही बात इसकी जो निर्धारित करते हैं कि तिथि है या इसकी निर्धारित जो कालक्रम है वो यहाँ पे एक विधि मानी गई है कार्बन सी या फिर कार्बन जो रेडियो कार्बन जिसे अपन कहते हैं, तो रेडियो कार्बन के आधार पर या रेडियो कार्बन जिसे अपन सी कहते हैं या चौदह, देखिए चौदह, और इसे आप ये भी कह सकते हो कि सी चौदह, इस विधि के आधार पर इसका जो कालक्रम माना जाता है वो तेईस सौ से। अब देखिए तेईस सौ में और इसमें एनसीईआरटी मानती है वो अठारह सौ से मानती है, यानी कि यहाँ पे एनसीईआरटी के अनुसार नहीं, अपन किसके आधार पे बात कर रहे हैं, रेडियो कार्बन या सी चौदह के अनुसार तेईस सौ से लगाकर साढ़े सत्रह सौ बीसी, यहाँ पर भी बीसी है, तेईस सौ से लगाकर साढ़े सत्रह सौ बीसी तक इसका क्या माना जाता है, कालक्रम माना जाता है। अब देखिए इसके आधार पर, और ये जो आधार है या फिर सी कार्बन तिथि है वो किन्होंने निकाली थी, तो ये निकाली थी डीपी डीपी अग्रवाल के द्वारा निकाली गई, यानी कि ये जो तिथि निर्धारित की गई है वो डीपी अग्रवाल के द्वारा इसकी तिथि निर्धारित की गई है। अब देखिए एक और सभ्यता है जिसकी अपन बात कर रहे थे अभी, हड़प्पा सभ्यता का कालक्रम क्या रहता है। हड़प्पा सभ्यता के मैं क्षेत्र की भी बात करूंगा, लेकिन अपन यहाँ पे कालक्रम की बात करें इसलिए मैं आपके हड़प्पा सभ्यता का भी बात कराऊंगा। हड़प्पा सभ्यता का जो कालक्रम है, हड़प्पा सभ्यता का कालक्रम का सबूत मिल गया है, यानी कि एविडेंस मिल गया है, यानी कि एक अभिलेख मिला है। अब अभिलेख कहाँ से मिला है? अभिलेख मिला है मेसोपोटामिया के सभ्यता से, मेसोपोटामिया के सभ्यता से। मेसोपोटामिया का सभ्यता में एक अभिलेख मिला है जिस अभिलेख का नाम है सरघान अभिलेख, यानी कि सरघान अभिलेख के अनुसार अभिलेख कौन सा है? सरगान अभिलेख। यानी कि सरगान अभिलेख के अनुसार इसकी जो तिथि मानी गई है वो तिथि है 3250 से 1750 के आसपास की इसकी, 2750 के आसपास की इसकी क्या मानी जाती है, तिथि मानी जाती है। यानी कि ये उल्टा चलता है हमेशा, बीसी आपको पता ही है कि सबसे उल्टा चलता है। अब देखिए इसका जो क्षेत्र का वर्गीकरण किया गया, क्षेत्रफल का जो वर्गीकरण किया गया है 13 लाख, और इसके अलावा जो इसके जम्मू से लगाकर नर्मदा और मेरठ से लगाकर इधर एक मकरान समुद्र के तट तक इसका जो वर्णन किया गया है वो जॉन मार्शल के द्वारा ही किया गया, यानी कि नामांकन और इसका जो क्षेत्रफल निर्धारण है वो किन के द्वारा किया गया है, जॉन मार्शल के द्वारा ही किया गया है। अब देखिए इसके अलावा इस सभ्यताओं की क्या क्या जानकारी है और कहाँ तक है। देखिए राजस्थान की सभ्यताएं मैं आपको जैसे ही पढ़ाऊंगा तो राजस्थान की सभ्यताओं के थोड़े से वीडियो लंबे बनेंगे और ये भी आप वीडियो एंड तक देखिए, जरूर आपको कुछ उनको सीखने को मिलेगा। अब देखिए इसमें सबसे पहले खोज के क्रम में अल्बर्ट ने सबसे पहले इस सभ्यता को खोज की खोज की थी, यानी कि एक और इसका खोजकर्ता आया था जिसका नाम था ऑरल। जो एक विदेशी व्यक्ति होते हैं उनके नाम भी बड़े अटपटे से होते हैं, ऑरल, और इसकी क्या कर दो आप, संधि विच्छेद कर दो, ऑरल स्टाइन। यानी कि ऑरल स्टाइन ने या ऑरल साइट ने जो खोज की थी ये एक पूर्वकालिक सभ्यता के थे, यानी कि सभ्यताकार थे, इन्होंने सभ्यताओं की खोज की थी। यानी कि ये जो एक सभ्यता की खोज करते हैं वो बहावलपुर से करते हैं, बहावलपुर जो वर्तमान में कहाँ पर है, वर्तमान में कहाँ पर है, पाकिस्तान के अंदर। यानी कि इन्होंने जो खोज की थी वो पाकिस्तान में की थी। बहावलपुर एक क्या है, देखा जाए तो एक बहावलपुर उस समय क्या थी, रियासत थी, यानी कि एक रियासत बहावलपुर रियासत जो वर्तमान पाकिस्तान के अंदर है। और इसके एक हाकरा नदी है, इसका नाम है हाकरा नदी। हाकरा नदी के तट पर इन्होंने एक खोज की थी, यानी कि हाकरा नदी के आसपास जो भारत की सबसे विस्तृत क्षेत्र में प्राचीन सरस्वती के विस्तार का क्षेत्रफल का वर्णन करती है, यानी कि जो हाकरा नदी है वो सरस्वती नदी के कहीं ना कहीं छटे हुए रास्ते में से या सूखे रास्ते में अब बहती है। तो यहाँ पर इन्होंने एरस्टाइन ने कम से कम 11 सभ्यताओं की या 11 पुरातात्विक सभ्यताओं की या पुरातात्विक स्थलों की या खंडों की इन्होंने खोज की थी, जो वर्तमान में कहाँ पर है, खोज निकाले थे। अब देखिए ये सभ्यताएं सारी की सारी कहाँ गई, पाकिस्तान में। इसके अलावा देखिए सिंधु सभ्यता है, तो सिंधु सभ्यता में कुल कितने स्थान मिले अब तक, तो देखिए सिंधु सभ्यता में अब तक एनसीईआरटी कहती है कि इसमें किस, कितने स्थान मिले, 1500 स्थान मिले। अब 1500 स्थान मिले तो इसमें 900 स्थान है, यानी कि सभ्यता के पुरातात्विक स्थल जो मिले इसमें कम से कम 1500 स्थल मिले। अब इसके अलावा यहाँ पर भारत की बात करें तो भारत के अंदर कम से कम 900 है, 900 से भी अधिक सभ्यता के स्थल कहाँ पर है, भारत के अंदर है। और बाकी जो शेष बचते हैं 900 यानी कि 500 और 100, 600 जो सभ्यता स्थल बसते हैं वो कहाँ पर है, पाक के अंदर, यानी कि वर्तमान पाकिस्तान के अंदर है। खोज तो इसकी 1921 से शुरू हो गई थी, यानी कि इसके बाद जितने भी सभ्यताओं के स्थान मिले वो सारे के सारे कहाँ मिलते जा रहे हैं, अलग स्थानों पर मिलते जा रहे हैं या पाकिस्तान में मिलते जा रहे हैं। इसके मिलते जुलते एक राय बहादुर जो साहनी थे, यानी कि राय बहादुर की स्थिति में एक देखा जाए तो उन्होंने भी एक और खोज की है, यानी कि दयाराम साहनी और राय बहादुर साहनी बहुत ही अलग अलग एक दयाराम जो राय बहादुर साहनी है, दयाराम साहनी और राय बहादुर दयाराम साहनी में दोनों में कोई अंतर नहीं है। देखिए इन्होंने 1921-23 के अंदर एक खोज और की थी। देखिए 1923 के अंदर इन्होंने कौन सी खोज की थी, तो 22 में अंदर इन्होंने एक भारत में एक और खोज उन्नीस सौ बाईस के अंदर है, एनसीईआरटी का आंकड़ा 22 का है और कई जगह इनका 23 भी मिलता है। तो देखिए सिंधु सभ्यता के स्थान पर इन्होंने एक और सबसे बड़ी खोज की थी, यानी कि पुरातात्विक के रूप में माने जाते हैं। अब देखिए 1922 के अंदर एक इनके सहायक बने जिनका नाम था राखलदास बनर्जी। राखलदास बनर्जी, यानी कि इन दोनों ने व्यक्तियों ने मिलके या इन दोनों की राय लेकर के या फिर भारत के पुरातात्विक विभाग द्वारा इन्हें निर्धारित किया गया और इनके चलते चलते इन्होंने पूर्व एक सभ्यता खोज की थी। तो सभ्यता इस प्रकार से है। देखिए राखलदास बनर्जी की बात करें तो राखलदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की थी। क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर मिलान दे सकता है, ऐसे दे देगा 1921 और इधर दे देगा 1922, फिर आपको पूछा जा सकता है या फिर यहाँ पे दिया होगा 1922 और फिर इसी प्रकार से सभ्यताओं की खोज दे सकते हैं। ऊपर दे देंगे आपको मोहनजोदड़ो, फिर मोहनजोदड़ो इससे मैच करवाएगा, इससे मैच करवाएगा, या फिर एक समलम में दे देगा कि कौन सा कथन सत्य है और कौन सा कथन असत्य है। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यानी कि सभ्यताओं की खोज किस वर्ग और किसने की थी, तिथि में घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब देखिए इस सभ्यताओं के सबसे पहली बात है विशेषताओं की बात करें तो किस प्रकार से विशेषताएं हैं। अपन बात कर रहे थे हड़प्पा सभ्यता और इनकी सभ्यताओं की भी। अब देखिए इन सभ्यताओं में ये नगरीय सभ्यता थी और इसके अलावा एक सभ्यता और है जिसके इसके स्थान भी कई प्रकार से हैं। अब देखिए स्थानों की बात करें तो ये बहुत ही अलग अलग स्थानों के रूप में है। अब देखिए उन्नीस सौ तिरपन की बात करें, एक उन्नीस सौ तिरपन के अंदर भारतीय पुरातात्विक विभाग के द्वारा एक और व्यक्ति को निर्धारण किया गया, यानी कि अमलानंद घोष ने। अमलानंद, इसके कई स्थान हैं अलग अलग। अमलानंद घोष के नेतृत्व में एक और सभ्यता को खोज निकाला, यानी कि अमलानंद घोष ने कई सारी सभ्यताओं का खोज किया है, तो इन्होंने 25 पुरातात्विक खोज निकाली है, यानी कि अमलानंद घोष ने भी इनके लिए बहुत ही अच्छा काम किया। कम से कम इन्होंने 25 पुरातात्विक स्रोत खोज के निकाले। और अमलानंद घोष की बात करें तो सबसे पहली बात है अमलानंद घोष ने किसकी खोज की थी? कालीबंगा सभ्यता की। जिस भी साथी को किसी प्रकार की कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट में जाइए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, उसका जवाब आपको निश्चित समय अंतराल के बाद में मिल जाएगा। अब देखिए अमलानंद घोष ने कालीबंगा कहाँ पर है, शॉर्ट में लिखूंगा राजस्थान में। इसके अलावा एक और सभ्यता है रोपड़। रोपड़ सभ्यता कहाँ पर है, स्थान पूछे जा सकते हैं आपको पंजाब के अंदर। और इन सभ्यताओं के बारे में अपन कालीबंगा के बारे में मैं अलग से आपकी वीडियो सेपरेट लेके आऊँगा। रोपड़ सभ्यता कहाँ पर है, पंजाब के अंदर। और कालीबंगा भी कहाँ पर है, राजस्थान के अंदर। संदोल और बाड़ा भी सभ्यता कहाँ पर है, जो पंजाब की सभ्यताएं हैं। और गुजरात की जितनी भी सभ्यताएं हैं जैसे रंगपुर है, लोथल है, रोजड़ी है, ये सारे के सारे सभ्यताएं कहाँ हैं। गुजरात की बात करें तो गुजरात के अंदर सबसे पहले स्थान गुजरात, इसकी बात करें तो सबसे बढ़िया जो सभ्यता या मोस्ट जो सभ्यता रहती है वो सभ्यता है रंगपुर, या जिसे काठियावाड़ के नाम से भी जाना जाता है। और लोथल सभ्यता भी है, यहाँ की सबसे प्रसिद्ध सभ्यता है वो है लोथल सभ्यता। और रोजड़ी भी सभ्यता हरियाणा के अंदर बनवाली और राखीलाली, यानी कि हरियाणा की जो बनवाली सभ्यता है वो सबसे नवीनतम सभ्यता का सबसे अंत में खोजा गया है। देखिए बनवाली सभ्यता क्यों महत्वपूर्ण है। बनवाली सभ्यता, बनवाली सभ्यता सबसे अंत में खोजी गई सभ्यता है। सिंधु सभ्यता का एक स्थान है सबसे अंत में खोजा गया स्थान, सबसे अंत में खोजा गया स्थान है। अब देखिए सिंधु सभ्यता के इस प्रकार से और भी है। सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा स्थान की बात करें तो अलादी नौ है, अलादी नौ यानी कि सबसे बड़े की बात करें, सबसे बड़ा स्थान अगर बात करें तो अल्लादी घोष है, अलादी दोष यानी कि अलादी घोष जो है अलादी नौ है, वो इस सभ्यता का सबसे बड़ा स्थान है। अब देखिए कुछ व्यक्तियों के भी है। सिंधु सभ्यता का सबसे सर्वाधिक विस्तार कहाँ पर मिलता है? हकरा और घग्गर। इसके अलावा तकनीकी रूप से सबसे विकसित जो सभ्यता है, या इस सिंधु सभ्यता की बात करें तो तकनीकी के रूप से सबसे बड़ी विशेषता है, या तकनीकी रूप से सबसे अधिक विकसित जो सभ्यता की बात करें वो सभ्यता है धोलावीरा, यानी कि धोलावीरा जो सभ्यता है वो सबसे अधिक विकसित सभ्यता या सबसे अंत की जो वर्तमान दृष्टि में देखा जाए तो सबसे अधिक विकसित सभ्यता मिलती है। इसके अलावा और भी जानकारियाँ कुछ संक्षिप्त में बच रही है तो आप ज़रूर पूछ लीजिएगा। और देखिए हाँ, इनकी जातियों का वर्णन अपने करना बाकी है कि सिंधु सभ्यता में कौन कौन सी जातियाँ कहाँ से आई थी। तो देखिएगा अब अब अपन बात करेंगे सिंधु सभ्यता की जातियाँ किसके मतों के अनुसार या किस मतों के अनुसार कहाँ से आई थी। विद्वानों के मतानुसार सबसे पहली बात है सभ्यता का निर्माणकर्ता किससे माना जाता है, सर्वाधिक मत किसके लिए मिलते हैं, द्रविड़ों के लिए। और इसके अलावा प्रोटो-आइलाइड है, प्रोटो-आइलाइड जो है, प्रोटो-आइलाइड के बाद में अपन बात करेंगे। इससे पहले एक चार पाँच एक जो है प्रोटो, देखिए प्रोटो एक विदेशी शब्द है, यूनानी भाषा का शब्द है। अब प्रोटो के अलावा कई प्रकार की जा, जातियां हैं। जैसे दूसरी बात करें तो भूमध्य सागरीय जो लोग हैं, भूमध्य सागरीय लोग यहाँ पर आए थे, यानी कि भूमध्य सागरीय के लोग भी इस सभ्यता के आ, क्या माने जाते हैं, प्रेरणा स्रोत, या फिर इसे निर्माणकर्ता भी कहा जा सकता है। यानी कि इन सभ्यता का निर्माण किसने किया या ये सभ्यताओं के जो निवास स्थान किन्होंने बनाया था, सर्वप्रथम कौन आए थे या किस प्रकार से इन सभ्यताओं का कहा जाता है। और तीसरा इसकी बात करें तो मंगोलियाड, मंगोल यार्ड इन सभ्यताओं के क्या माने जाते हैं, एक निर्माण स्रोता माने जाते हैं। अल्पाइन भी कहा जाता है इन्हें, या चौथा इसे आप एक जाति का नाम दे सकते हैं जिसका नाम है अल्पाइन सभ्यता। अब देखिए इसके अलावा अल्पाइन के अलावा और द्रविड़ के अलावा भी कई विद्वानों ने कहा है। अब सबसे पहले अपन उन व्यक्तियों के मतों की बात करते हैं जिन व्यक्तियों ने इन सभ्यताओं की क्या की थी, खोज की थी। अब देखिए द्रविड़ कौन कौन मानते हैं, द्रविड़ की उत्पत्ति या द्रविड़ की जो मानते हैं वो राखलदास बनर्जी के अनुसार। राखलदास बनर्जी कहते हैं या फरमाते हैं कि इन सभ्यताओं के निर्माणकर्ता कौन है, द्रविड़ है। अमलानंद घोष व धर्मपाल अग्रवाल, यानी कि धर्मपाल अग्रवाल जिसे अपन ने अभी शॉर्ट नेम में बताया था डीपी अग्रवाल या धर्मपाल अग्रवाल भी कह सकते हो, तो उनके अनुसार ये संस्कृति कैसी थी, एक सीधो संस्कृति के रूप में माना जाता है, यानी कि एक सीधो संस्कृति जो सौदो संस्कृति के रूप में परिणत हुई थी, उन्होंने इन संस्कृति को अलग से नाम दिया, यानी कि अमलानंद घोष के अनुसार और धर्मपाल अग्रवाल की जो सभ्यता है उनके अनुसार। अब देखिए इन्होंने एक और मत दिया था, इनके साथ भी और है एक गार्डन के नाम से व्यक्ति है, गार्डन के नाम से व्यक्ति है, उन्होंने भी कहा था कि ये कहाँ से आए हैं, गार्डन चाइल्ड के नाम से व्यक्ति है जिन्होंने कहा था कि द्रविड़ के निर्माणकर्ता, इन सभ्यताओं के निर्माणकर्ता माने जाते हैं। अब देखिए इसके अलावा इन सभ्यताओं का अपन बात करें तो इसमें मिला है स्नानागार, यानी कि विशेषताओं की बात करें तो स्नानागार। अब स्नानागार मिला है तो स्नानागार की एक स्थिति भी होगी, या फिर एक बात करें तो स्नान कुंड भी मिला है यहाँ से। अब स्नान कुंड भी मिला है और कहा जाता है कि इनकी सुरक्षाओं के लिए जैसे एक दुर्ग बना हुआ हुआ करता था, यानी कि दुर्गों की भी बात अपन यहाँ पे करेंगे। अब दुर्ग कौन कौन से, दो दुर्ग भी वर्णन इसमें करेंगे। अब सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो इन स्नानागार की लंबाई वगैरह है उसके अनुसार, या फिर जो आधुनिक स्थापत्य कला है और इसमें ईंटों का निर्माण किया गया है, यानी कि कालीबंगा एक ऐसी सभ्यता है जिसमें कच्ची ईंटों का निर्माण किया गया है। लेकिन इन सभ्यताओं में जो सभ्यताओं का निर्माण है वो किस प्रकार से किया गया है, वो सारी की सारी सभ्यताएं हैं, वो सभ्यताएं किससे हैं, इस पक्की ईंटों से निर्मित सभ्यताएं हैं। और इसके अलावा देखिए नगरीय सभ्यता है, इसकी सफाई पर भी ध्यान दिया जाता था। ये इनकी क्या है विशेषताएं हैं, सभ्य विशेषताएं आपको लिखित रूप में पूछी जा सकती है, कोई आपको कंपटीशन एग्जामों में ऑप्शन भी दे सकता है, एक दो ऑप्शन देंगे। और किलों के अनुसार या फिर कोई किलों का नाम पूछ सकता है कि दो किले कौन कौन से हैं। इसके अलावा देखिए स्नानागार है, सफाई है, सड़कें हुआ करती थी। सबसे पहली बात है सड़कें हुआ करती थी, यानी कि मुख्य सड़कें इस प्रकार से हुआ करती थी, यानी कि सड़कें चौड़ी दो दस से मीटर, दस से पाँच मीटर तक ये क्या हुआ करती थी, चौड़ी लंबी और हुआ करती थी। और मुख्य सड़कों पर एक क्या बना होता था, चौराहा बनता था। और घर के बीच में या यहाँ पर इस प्रकार का घर है तो इसके चारों तरफ यहाँ पर इस प्रकार के रूम बनाए जाते थे। मैं बड़े अभिलेख के रूप में या एक बड़े सी आकृति के रूप में समझाना चाहूँगा। देखिए इस प्रकार का अगर ये सड़क यहाँ से निकल रही है ये सड़क है मान लीजिए, तो यहाँ पर इनका क्या किया जाता था, कमरों का निर्माण किया जाता था, या फिर यहाँ पे इनके कमरे हुआ करते थे, इस प्रकार से कमरे हुआ करते थे और इस प्रकार से। तो यहाँ पे जो शेष बचता था वो इनका क्या कहलाता था, आंगन कहलाता था। और विशेष बात है पक्की नालियों का निर्माण यहाँ पर किया गया है। और पक्की नालियों के साथ साथ सड़क के किनारों पर क्या रखे जाते थे, डस्टबिन रखे जाते थे, यानी कि कचरा पात्र, कूड़ादान वगैरह रखे जाते थे। स्नानागार भी मिले हैं, ईंटें भी मिली है। और विशेष बात ईंटों का जो अपन अनुपात की बात करें तो चार अनुपात दो अनुपात एक इसका अनुपात कहीं ना कहीं आपको मिलता है, यानी कि ये अनुपात है इन ईंटों का मिलने का। अब देखिए इसके अलावा और भी अपन बात करें तो सबसे पहले ईंटें, स्नानागार और हाँ अन्न के भंडार भी मिला करते थे। इसमें अन्न के भंडार भी मिले हैं, अन्न के भंडार, अन्न के भंडार इस प्रकार से हैं। तो देखिए अन्न के भंडार मिले हैं और अन्न के भंडार को भी राजकीय अन्न के भंडार भी कहा जाता था। मतलब आज के समय में जो राशन की दुकानें हुआ करती थी उसी प्रकार इनमें भी राशन की दुकानें वगैरह हुआ करती है। अब रही बात आगे जो भी सभ्यताएं बची है, एक सभ्यता का नाम रह गया था जो मोहनजोदड़ो। अब मोहनजोदड़ो को क्या कहा जाता है, मुर्दों का टीला कहा जाता है, मुर्दों का टीला कहा जाता है और मुर्दों का टीला कहा जाता है। इसी प्रकार से बहने वाली नदी के आसपास इनकी खोज अमलानंद घोष ने की थी, सॉरी राखलदास बनर्जी के एक व्यक्ति हुआ करते थे जिन्होंने इसकी खोज की थी। मैं इसी प्रकार से कुछ सभ्यताएं बच गई है। हाँ मोहनजोदड़ो, जो मोहनजोदड़ो की अपन बात करें तो ये नौ बार उजड़ा हुआ और नौ बार ये विकसित हुआ माना जाता है। कुछ अगर बच गया है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछ लीजिएगा। और इसी प्रकार से मेरे हिसाब से कुछ नहीं बचा है, अगर कोई बच गया है तो मैं आपको एक बार मेरे ही खुद वीडियो को मैं आपका देखूंगा दोबारा, और जो भी शेष बची बातें हैं तो मैं आपको सेकंड वीडियो पार्ट के अंदर आपको समझाने की कोशिश करूंगा। जिस भी साथी ने एंड तक वीडियो देखा बहुत बहुत आभार है उनका, और इसी प्रकार से जुड़े रहिए मेवाड़ा क्लासेस की तरफ से, और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। धन्यवाद साथियों।